प्यारे बच्चियों लो मैं फिर तो आ गई थाड़े लही एक होर मज़ेदार कहानी लेगी बच्चियों तुसी कई बार देख्या होवेगा कि तुसी कुछ पौणा चान देओ कुछ बनना चान देओ पर जिमें तो अनु ये पता लगदा है कि जिसनु तुसी पाणा चान्दे हो जा कुछ बढ़ना चान्दे हो उसलिए तो अनु मेनत करनी पवेगी, संगर्ष करना पवेगा, तो तो हड़ा मन बजल जानता है। बच्यों अक्सर अजे हां कई लोग का ना लूंता है। बच्यों अज मैं तो हाड़े ले एक अजे ही कहानी लेके आई हैं, जिसनु सुनके तो हनु समझ आ जावेगा कि इंसान ओही बनता है, जिमें ओ खुदनू बनाऊना चौनता है। इस स्टोरी आजे तो हनु जीवन दी बहुत वड़ी सिख देवेगी। इसलए त्यान ना चुने। बहुत पहला दी गाल है एक पिंड विच एक बाल नाम दा एक शिल्प कार रेंदा सी। बचियो शिल्प कार उसनू केंदे हम जो लोग मिट्टी जे बर्तन जा मूर्तियां बनाऊनता काम करता है। समझ गए ना? याद रखियो एक बाल मूर्ति बना के अपने कारड़ा पालन पोशिन करता सी। एक दिनदीगाल है, एक बाल मूर्ति बना अपने जंगल वीच पत्थर लपन गया। ओ थे उसनों एक बहुत ही चंगा पत्थर मिलया पत्थर देखके एकबाल बहुत खुश होया ते मन ही मन विच ओ सोचन लगया कि मूर्ती बणा ओनले एक पत्थर बिल्कुल सही है एकबाल ने पत्थर चुक्या ते पेंडवल चला गया जदो ओ कार जार या सी ता उसनों एक होर पत्थर मिलया ओ पत्थर भी एकबाल नों मूर्ती बणा ओनले ठीक लगया एकबाल ने उस पत्थर नों भी चुक्लिया ते दो में पत्थर अपने कार ले आया कार पहुंच दे ही उसने अपने ओजार चुके ते पत्थरा ते कारीगिरी शुरू कर देती जिमें ही इक बाल ने पत्थर उत्ते अपना ओजार चलाया तब पत्थर विच्चो अवाज आई मेनू छाट देओ इसनल मेनू बहुत दर्ध हो रहा है जिकर तुसी मेरे साट मारो गेता मैं बिखर जावागा तुसी किसे होर पत्थर नाल मूर्ती बना लगो पत्थर दी गाल सोन के शिल्पकार नू तरस आगया उसने पत्थर नू छाट देता आते दूझे पत्थर नू लेके मूर्ती बनाओन लाग दिया वो पत्थर कुछ नहीं बोलया कुछ समय विच शिल्पकार ने उस पत्थर नू बहुत ही चंगी पगवान दी मूर्ती विच बजल देता जिमें ही पेंडे लोका नू मूर्ती बढ़न दी गाल पता लगी ता पेंडे लोग मूर्ती नू लैंड लेई आ गए ता जो मूर्ती दी पूजा किती जा सके पेंडे लोका ने एक बाल नाल गाल किती दे मूर्ती नू लै गए पेंडे लोका ने सोचिया कि जदो इस मूर्ती दी पूजा किती जावेगी उस समय नारियल वि तोड़या जावेगा उना ने उथे पए दूझे पथर नूवी अपने नाल ले लेया मूर्ती नूँ ले जाके लोकाने मंदर विच राख दिता ते दूझे पथर नूवी मूर्ती सामने राख दिता जदो वी कोई व्यक्ती मंदर विच दर्शन ले ओंदा ता मूर्ती दी फुला नाल पूजा किती जान दी ते दुद चड़ाया जान दा ते जो पत्थर बाहर सी उस उत्ते नारियल फोड़या जान दा जदो लोग उस पत्थर उत्ते नारियल तोड़ दे ता ओ पत्थर बहुत परेशान की दा उसनों दर्ध हुंदा ते उचीक दा पर कोई उस दी गाल सुनन वाला नहीं सी उस पत्थर ने मूर्ती बढ़े पत्थर नाल गाल कीती ते किहा कि तेरे ता मजे हान लोग तेरी पूजा कर दे हान तेनू ता दुद चड़दा है ते लड़ू दा प्रशाद चड़दा है पर मेरी ता किस्मती खराब है मेरे ते ता लोग नारियल तो ओड़दे जान दे हैं इस उत्ते मूर्ती बढ़े पत्थर ने किहा कि जद शिल्प का तेरे उत्ते कारीगिरी कार रहा सी ता जेकर तुँ उस समय नहीं रोक दा ता आज मेरी जगा तू हुन दा पर तु आसान रास्ता चुनेया इसले ही तुँ हुन दुख उठा रहे हैं उस पत्थर नू मूर् परशाद दा पोगलग आके उसे पत्थर उत्तेवी रखन लाग पए ता बच्यों किमे लगी तो हानू एक कहाणी बच्यों एक कहाणी सानू सिखाओं दिये कि सानू कदी भी मेहनत तो नहीं पजणा चाहिदा चाहे कोई भी चुनोती होवे संघर्ष होवे सानू इस नाल अपना मन नहीं अकाउना चाहिदा जुद तुसी मेनत ते ओजार नाल खुदनू तराश देयो ता तुसी सफ़ध हुँदेयो इसलेई सानू मेनत करदे खुदनू मजबूत बणावना चाहिदा जो लोग अजेहा नहीं करदे हान उना दा हाल उसे पत्थर वरगा हो जान जी में नारियल तोड़न वाले पत्थर दा होया